नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand की नई नियोजन नीति तैयार, पहले चरण में होगी तीस हजार नियुक्तियाँ। राज्य सरकार की नई नियोजन नीति तैयार है। कार्मिक विभाग द्वारा तैयार किए गए प्रस्ताव को विधि विभाग की सहमति के लिए भेजा गया है। बता दें, 02 मार्च को होने वाली कैबिनेट की बैठक में इस पर सहमति बन सकती है। राज्य सरकार ने नई नियोजन नीति लागू कर इस वर्ष पहले चरण में कम से कम तीस हजार नियुक्तियाँ करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। राज्य सरकार की नई नियोजन नीति का प्रस्ताव वर्ष 2016 के पूर्व लागू नियोजन नीति के आधार पर तैयार किया जा रहा है। यह नीति सरकार ने सीएम को मिले युवाओं के फीडबैक के आधार पर तैयार कराया है। इसके लिए राज्य सरकार ने भारत सरकार की mini Ratna company broadcasting engineering state India limited को राय लेने का जिम्मा सौंपा था। सुझाव के लिए कुल सात लाख तैंतीस हज़ार नौ सौ इक्कीस लोगों तक पहुंच बनाई गई, जिसमें तिहत्तर प्रतिशत Jharkhand के युवाओं ने 2016 से पहले वाली नियोजन नीति के आधार पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने पर सहमति जताई। वहीं 16 प्रतिशत युवाओं ने जवाब नहीं में दिया था, जबकि 11 प्रतिशत युवाओं ने कह नहीं सकते कहा था। युवाओं की राय 2016 की नियोजन नीति को अपनाते हुए नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने पर ही सरकार आगे बढ़ रही है। Jharkhand में तीन माह से नहीं बरसे बादल। Jharkhand में छियानवे दिनों से एक बूंद भी बारिश नहीं हुई है। इससे पहले 26 नवंबर को बारिश हुई थी। यह राज्य का अब तक का सबसे लंबा ड्राई सीजन है। लगातार बारिश नहीं होने का असर मौसम पर दिख रहा है। बता दें, अधिकतम तापमान सामान्य से अधिक हो गया है, वहीं न्यूनतम तापमान भी सामान्य से ऊपर चल गया है। बारिश नहीं होने का असर खेतीबाड़ी पर भी दिख रहा है। इस वर्ष रबी के सीजन में एक बूंद बारिश नहीं हुई, इसका असर उत्पादन पर भी दिखेगा। मौसम केंद्र के अनुसार 6 मार्च तक बारिश की उम्मीद नहीं है। इस दौरान अधिकतम तापमान में 2 से 3 डिग्री सेल्सियस तक वृद्धि हो सकती है। वहीं अधिकतम तापमान 32 से 34 तथा न्यूनतम तापमान 16 डिग्री के आसपास रहेगा। Jharkhand के अस्पतालों में ओपीडी ठप, इमरजेंसी में भी इलाज मुश्किल। Jharkhand में आईएमए और झासा के तत्वावधान में बुलाए गए बंद का व्यापक असर दिखा। Jharkhand के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल रिम्स सहित कई सरकारी एवं निजी अस्पतालों में ओपीडी तथा इमरजेंसी सेवाएं ठप रही। मरीज पहुंचे लेकिन डॉक्टर नहीं पहुंचे। अस्पताल के काउंटर्स पर पर्चा काटा गया लेकिन डॉक्टर ने इलाज नहीं किया। बता दें, गढ़वा में एसडीओ और थाना प्रभारी की अगुवाई में प्रशासन की टीम डॉक्टरों को समझाने पहुंची। सिविल सर्जन से वार्ता हुई। कहा गया कि आपसी विचार विमर्श के पश्चात हड़ताल खत्म करने पर विचार होगा। Ranchi के रिम्स अस्पताल में ओपीडी में हड़ताल का असर दिखा। डॉक्टर नहीं पहुंचे थे। दूर दराज से आए मरीजों का कहना था कि उनको हड़ताल की जानकारी नहीं मिली थी।
वित्त मंत्री ने विधानसभा में पेश किया तृतीय अनुपूरक बजट। Jharkhand विधानसभा बजट सत्र के तीसरे दिन सदन की कार्यवाही प्रश्नकाल के साथ शुरू हुई। इस दौरान कार्यवाही शुरू होने से पहले भाजपा के विधायकों ने सदन के बाहर जमकर हंगामा किया। बता दें कि ये लोग नियोजन नीति की मांग को लेकर प्रदर्शन किया और राज्य सरकार के खिलाफ आरोप लगाया कि युवा के साथ छल किया गया है। वहीं सदन में वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने पैंतालीस सौ छियालीस करोड़ सत्ताईस लाख का तृतीय अनुपूरक बजट पेश किया है। बता दें कि रामेश्वर उरांव ने वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए आखिरी अनुपूरक बजट पेश किया है। वहीं सदन में भाजपा विधायक बिरंची नारायण ने डॉग बाइट का भी मामला उठाया है। रामगढ़ उपचुनाव 2 मार्च की सुबह 8 बजे से काउंटिंग शुरू। रामगढ़ उपचुनाव की काउंटिंग को लेकर सभी तैयारियां पूरी हो गई है। 2 मार्च को सुबह 8 बजे से काउंटिंग शुरू होगी। इसके लिए सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है। बता दें, रामगढ़ कॉलेज में बने मतगणना स्थल में तीन कक्षों में 40 टेबलों पर काउंटिंग होगी। 405 बूथों की मतगणना 10 राउंड में की जाएगी। मतगणना के सफल संचालन को लेकर बुधवार को डीसी माधवी मिश्रा और एसपी पीयूष पांडे ने रामगढ़ कॉलेज का निरीक्षण कर अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए। इस दौरान डीसी एसपी ने मतगणना स्थल में प्रतिनियुक्त सभी दंडाधिकारियों, अधिकारियों, पुलिस अधिकारियों, कर्मियों को संयुक्त से सुरक्षा संबंधी कई जानकारियां दी। Ranchi में आज से दो दिवसीय शिखर सम्मेलन। विश्व में ऊर्जा के विकल्पों को लेकर लगातार मंथन के बीच Ranchi में जी ट्वेंटी समूह की दो दिवसीय बैठक गुरुवार से शुरू होगी। बैठक में भाग लेने के लिए नब्बे डेलीगेट्स के आने की सूचना है, जिसमें इक्कीस विदेशी हैं और शेष उनहत्तर भारतीय प्रतिनिधि हैं। शिखर सम्मेलन को लेकर तमाम तैयारियों को अंतिम रूप दे दिया गया है। तैयारियों की निगरानी स्वयं मुख्य सचिव सुखदेव सिंह कर रहे हैं, जबकि इस कार्यक्रम के लिए प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह अलग से अधिकृत किए गए हैं। कार्यक्रम के सफल संचालन के लिए एक दर्जन से अधिक आईएएस अधिकारी को विभिन्न मोर्चे पर लगाया गया है। पाँच प्रतिशत कमीशन नहीं देने पर नहीं मिलेगा टेंडर, वीरेंद्र राम की ऑडियो ईडी के पास। सवा सौ करोड़ की अवैध संपत्ति अर्जित करने के मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत गिरफ्तार ग्रामीण कार्य विभाग के मुख्य अभियंता वीरेंद्र राम के मोबाइल का डेटा ईडी ने सुरक्षित कर लिया है। प्राप्त डेटा में एक बातचीत का अंश सामने आया है, जिसमें वीरेंद्र राम को उनका एक वरिष्ठ अधिकारी उन्हें निर्देश दे रहा है कि जो पाँच प्रतिशत कमीशन नहीं देगा उसे टेंडर नहीं मिलेगा। ईडी ने वीरेंद्र राम से उक्त अधिकारी के बारे में पूरी जानकारी ले ली है। बताया जा रहा है कि जल्द ही ईडी उन्हें समन कर पूछताछ के लिए बुलाएगी।
cm Hemant ने कहा, हम जमीन पर काम कर रहे, भाजपा ने Jharkhand को लूटखंड बनाया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्यपाल के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर सरकार का पक्ष रखते हुए विपक्ष पर बुधवार को प्रहार किया। उन्होंने आरोप लगाया है कि भाजपा ने योजनाबद्ध तरीके से Jharkhand को लूटखंड में बदल दिया है। पिछली सरकार से उलट हम कागजों पर नहीं, जमीन पर काम कर रहे हैं। भाजपा को पहली बार विपक्ष के तौर पर सही ट्रेनिंग हो रही है। सरकार पर घोटालों के आरोप में उन्होंने पिछली सरकार के दौरान हुए कंबल घोटाले, छात्रवृत्ति घोटाले आदि कई मामलों की याद दिलाई। दो माह से नक्सलियों के कब्जे में पश्चिमी सिंहभूम के दो गांव। Jharkhand के नक्सल प्रभावित पश्चिमी सिंहभूम जिले के टोंटो थाना क्षेत्र के दो गांव तुम्बाहाका और सजमबोरू पिछले लगभग दो महीने से नक्सलियों के कब्जे में है। दोनों गांव की आबादी करीब 450 है। ग्रामीणों को न तो बाहर निकलने दिया जा रहा है और न ही किसी बाहरी व्यक्ति को इस गांव में प्रवेश करने दिया जा रहा है। बता दें, गांव में शिक्षकों के प्रवेश पर भी रोक लगा दी गई है। इस वजह से प्राथमिक विद्यालय तुम्बाहाका भी जनवरी से पहले सप्ताह से बंद पड़ा है। बताया जा रहा है कि चाईबासा से दो शिक्षक 16 जनवरी को स्कूल खोलने गए थे। दोनों शिक्षकों को नक्सलियों ने धमकी देकर भगा दिया था। इसकी पुष्टि जिला शिक्षा विभाग ने भी की है। विभाग की ओर से बताया गया है कि संबंधित स्कूल के शिक्षकों ने यह लिख कर दिया है कि गांव में नक्सली खौफ है, इस वजह से वो स्कूल खोलने में असमर्थ हैं। मंत्री बन्ना ने भाजपा का सदन से वॉकआउट पर they are भगोड़ा बोले। Jharkhand विधानसभा के बजट सत्र के तीसरे दिन राज्यपाल के अभिभाषण पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपनी बात रखी। इस दौरान भारतीय जनता पार्टी के सभी विधायकों ने सदन से वॉकआउट किया। सदन के बाहर भाजपा ने गो तस्करी से लेकर मुख्यमंत्री के संबोधन को युवाओं को छलने तक का आरोप लगाया और कहा कि जब मुख्यमंत्री सदन के अंदर गलत बयानबाजी करे तो वॉकआउट करने के सिवा और कौन सा रास्ता बचता है। मुख्यमंत्री के संबोधन के दौरान भाजपा के वॉकआउट करने पर स्वास्थ्य मंत्री ने उन्हें भगोड़ा करार दिया। बता दें, भाजपा विधायक और पूर्व मंत्री भानु प्रताप शाही ने सदन से वॉकआउट करने के बाद मीडिया से मुखातिब हुए और कहा कि राज्य में गो तस्करों का मनोबल बढ़ा हुआ है। Jharkhand से बांग्लादेश के लिए गोवंशीय पशुओं की तस्करी हो रही है। Ranchi में रोज 300 लोगों को काट रहे आवारा कुत्ता, मामला विधानसभा में। Jharkhand विधानसभा बजट सत्र 2023 में प्रश्नकाल के दौरान आवारा कुत्तों के कहर का मामला उठा। भाजपा विधायक बिरंची नारायण ने कहा है कि आवारा और पागल कुत्तों के आतंक का मामला बढ़ गया है। डॉग बाइट के मामले में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। राजधानी Ranchi में हर दिन 300 से ज़्यादा मरीज डॉग बाइट सेंटर पहुंच रहे हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि बोकारो जैसे शहर में आवारा कुत्तों को पकड़ने के लिए एक गाड़ी की भी व्यवस्था नहीं है। उन्होंने सरकार को सुझाव दिया है कि हर जिले में डॉग स्क्वाड का गठन होना चाहिए। आश्चर्य की बात यह है कि बोकारो जैसे शहर में एंटी रेबीज की व्यवस्था तक नहीं है। Ranchi में सिर्फ तिहत्तर पेट लवर ने लाइसेंस ले रखा है। देश में हर साल औसतन बीस हज़ार से ज़्यादा लोगों की डॉग बाइट की वजह से मौत होती है।
विधानसभा में अनुबंध कर्मियों के अस्थायीकरण का मुद्दा उठा। बजट सत्र के तीसरे दिन Jharkhand विधानसभा में सरकार समान काम समान वेतन के मुद्दे पर फंसती दिखाई दी। कांग्रेस विधायक प्रदीप यादव ने ध्यानाकर्षण के जरिए राज्य में अनुबंध पर काम कर रहे लाखों लोगों के भविष्य को लेकर चिंता जताते हुए सरकार से इनके अस्थायी निदान के बारे में जानकारी मांगी थी, जिस पर सरकार का जवाब गोलमाल दिखा। बता दें, सरकार के जवाब में यह कहा गया है कि अनुबंध पर बड़े पैमाने पर अवैध नियुक्तियां हुई है, जिस वजह से समान काम के लिए समान वेतन नहीं दे सकते। हालांकि सरकार के द्वारा इस संबंध में एक कमेटी बनाई गई है। प्रदीप यादव ने कहा है कि राज्य सरकार के द्वारा पारा शिक्षकों और ओल्ड पेंशन स्कीम का समाधान निकालने के बाद राज्य के लाखों अनुबंध कर्मियों को यह आशा जगी है कि उनकी भी समस्या का समाधान सरकार के द्वारा निकाला जाएगा। बाबूलाल ने कहा, खजाना लूटने के लिए लाया गया अनुपूरक बजट। पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने राज्य सरकार के द्वारा लाए गए तीसरे अनुपूरक बजट पर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा है कि मुख्यमंत्री Hemant सरकार इसे लूटने के लिए लाए हैं। इन्होंने कहा है कि काम धाम तो वो लोग कुछ नहीं कर रहे, सिर्फ और सिर्फ लूटने में लगे हैं। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि खर्च तो इन्हें करना नहीं है, इन्हें तो सिर्फ कमाना है, तो खजाना से जितना निकाल सको तो निकाल लो। मुख्यमंत्री बोलते हैं कि हमें बहुमत मिला है इसलिए खूब लूट रहे हैं। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि जब ईडी वाले पकड़ेंगे, जब सीबीआई वाले पकड़ेंगे तो बोलेंगे कि हम आदिवासी हैं इसलिए हमें तंग किया जा रहा है। जी ट्वेंटी को लेकर सुरक्षा चाक चौबंद, एनएसजी ने संभाला मोर्चा। राजधानी Ranchi में जी ट्वेंटी समिट को लेकर देश विदेश के मेहमानों का आना जाना जारी है। इसे देखते हुए Ranchi पुलिस अलर्ट मोड में आ चुकी है। Jharkhand पुलिस के सभी विंग मसलन ATS, CID, special branch, Jaguar और जैप मेहमानों की सुरक्षा के लिए Ranchi एयरपोर्ट से लेकर होटल तक मुस्तैद हैं। जैसे ही विदेशी मेहमान Ranchi एयरपोर्ट से बाहर निकल रहे हैं, उन्हें पुलिस के द्वारा सुरक्षा घेरे में ले लिया जा रहा है, जिसके बाद उन्हें उनके मिली सुरक्षा श्रेणी को प्रदान कर होटल तक पहुंचाया जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ राजधानी Ranchi में विदेशी मेहमानों के आगमन को लेकर सुरक्षा की भूतपूर्व व्यवस्था देखने को मिल रही है। राजधानी के चप्पे चप्पे पर सुरक्षाकर्मी तैनात हैं। नई नियोजन नीति को लेकर गुरुवार को कैबिनेट की बैठक। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि गुरुवार को होने वाली कैबिनेट की बैठक में नियोजन नीति आ जाएगी। उन्होंने कहा है कि नई नियोजन नीति में युवाओं की भावनाओं का ख्याल रखा जाएगा। उन्होंने कहा है कि सरकार अब की बार नियोजन नीति पूरी पारदर्शिता के साथ तैयार कर रही है। युवाओं से राय मांगी गई है। कहा है कि सर्वे में जो बातें आई है उस पर सरकार गंभीर है। बन्ना गुप्ता ने कहा है कि हमारी सरकार की मंशा साफ है कि जो राज्य की जनता चाहेगी उसी के हिसाब से काम होगा। हम राज्य की जनता पर जबरन नीति थोपने वाले नहीं हैं। पूर्व की सरकार ने इतने काले कारनामे किए हैं जिसे साफ करने में समय लग रहा है। गौरतलब है कि सरकार द्वारा कराए गए सर्वे में 2016 वाली नियोजन नीति के पक्ष में पचहत्तर फीसदी से ज़्यादा युवा हैं। जाहिर है कि नई नियोजन नीति में इसे प्राथमिकता दी जाएगी। धन्यवाद।